श्रीनू, अत्रेय और अरुद एक पेंट हाउस में रहते हैं। श्रीनू ने अपनी फिल्म गीतांजलि से सफलता हासिल की। इसके बाद बॉक्स ऑफिस पर तीन बार असफलता मिली। अयान विजाग में फास्ट फूड कार्ट चलाता है और श्रीनू का करीबी दोस्त है। अयान अपनी प्रेमिका के पिता से फिल्म स्टार बनने का दावा करता है और श्रीनू दिल राजू द्वारा निर्मित एक नई फिल्म का निर्देशन कर रहा है। हालांकि श्रीनू को हैदराबाद पहुंचने पर धोखे का पता चलता है और एक छोटी सी विदाई पार्टी के बाद फिल्म उद्योग छोड़ने का फैसला करता है। अगले दिन उन्हें गोविंदा गोविंदा के बॉस विष्णु से एक प्रस्ताव मिलता है, जिन्होंने एक हॉरर कॉमेडी के लिए एक स्क्रिप्ट भी लिखी थी और निर्देशन के लिए श्रीनू को चुना था। इसीलिए उन्होंने एक फिल्म का निर्माण करने का फैसला किया, जिसका निर्देशन श्रीनू और लेखन अथरेया और अरुद्रा ने किया। श्रीनू अयान को मुख्य भूमिका में लेने पर जोर देते हैं, अन्यथा वो निर्देशन नहीं करेंगे, वो तुरंत मान जाते हैं। इस बीच वेंट्रिलोक्विस्ट वेंकट राव को एक कॉर्पोरेट कार्यालय में एक अन्य बाबाजी द्वारा एक एचआर की हत्या के लिए गीतांजलि को फिर से एक गुड़िया में फंसा दिया जाता है, जिसने कार्यालय में अपनी महिला कर्मचारी का यौन उत्पीड़न किया था। अब वो वेंकट राव से उसकी बहन उषांजलि को ढूंढने की मांग करती है, जो ऊटी में एक संघर्षरत कॉफी शॉप चलाती है। ऊटी पहुंचने पर वे विष्णु से मिलते हैं, जो फिल्म का आधार बताते हैं और शूटिंग के लिए अपना बंगला पेश करते हैं। उन्हें पता नहीं है कि संगीत महल नामक बंगले में नटराज शास्त्री, उनकी पत्नी लक्ष्मी और उनकी छोटी बेटी मोहिनी नामक तीन भूत रहते हैं, जो पहले एक शास्त्रीय नर्तक परिवार से थे। वे बंगले में रहने के लिए आए सम्मान हत्याओं को अंजाम दे रहे हैं। क्योंकि उनकी बड़ी बेटी अपने प्रेमी के साथ भाग गई थी। बाद में मोहिनी भी एक लड़के से प्यार करती थी और उसने भागने का फैसला किया, लेकिन उसके माता पिता ने उसे पकड़ लिया, जिन्होंने बाद में अपने प्रेमी को अपनी बेटी से दूर रहने के लिए कोसा, जिसके बाद उसने आत्महत्या कर ली। ये सुनना असहनीय था कि मोहिनी ने संगीत महल में खुद को आग लगा ली, जिससे आग लगने की दुर्घटना हुई और पूरे परिवार की मृत्यु हो गई। यह वो कहानी है जिसके आधार पर विष्णु उन्हें फिल्म का निर्देशन करने के लिए सुनाते हैं। इस बीच विष्णु ने मुख्य अभिनेत्री के रूप में उषांजलि को भी सुझाव दिया। पुराने दोस्तों के साथ सुलह के बाद अंजलि ने उनके प्रस्ताव को स्वीकार करने में उनकी मदद करने का फैसला किया। शूटिंग के दौरान उनका सामना भूतों से होता है, लेकिन श्रीनू, गोविंदा, अरुद्र और अत्रेया इस फिल्म को बचाने के लिए तथ्यों को जानते हैं। वे उन्हें पूरी टीम को विश्वास दिलाते हैं कि वे मेथड एक्टर हैं। हालांकि 8 अगस्त को भूत एक महत्वपूर्ण दृश्य को बाधित करते हैं। तब ये पता चला कि विष्णु रमेश राव का बेटा है, जो गीतांजलि का उपयोग करके अपने पिता की हत्या के लिए गिरोह से बदला लेना चाहता है, इसलिए उसने उन्हें उसी तरीके से मारने का फैसला किया। इसलिए उन्होंने संगीत महल के बारे में पूछताछ की और व्यक्तिगत रूप से भूतों का सामना किया और फैसला किया कि यह उन्हें फंसाकर मौत के घाट उतारने के लिए सही जगह है। इसलिए उन्होंने बंगला खरीदा और उन्हें उनके साथ एक फिल्म बनाने के लिए बुलाया और भूतों पर विश्वास न करने का अभिनय किया और उन पर इसे पूरा करने का दबाव डाला। महल में फिल्म ये भी पता चला है कि उसने अंजलि के प्रेमी की हत्या कर दी थी, जो उसे अपनी कंपनी में भर्ती करना चाहता था। तथ्य किसी को नहीं पता था।
इस बीच श्रीनू ने उषांजलि को सभी तथ्य कबूल कर लिए। फिर उन्होंने समझौते के कागजात चुराने का फैसला किया, इसलिए वे उसके घर में घुस गए और रमेश की तस्वीर देखने के बाद वे इस फिल्म को बनाने के पीछे उसके इरादों को समझ गए। फिर अचानक विष्णु घर में प्रवेश करता है। इस बीच रमेश राव का प्रतिशोध लेने वाला भूत उसके बेटे को अपने वश में कर लेता है और अरुद्र और अथरेया को मार देता है। जब वह उषांजलि और श्रीनू को मारने वाला होता है, इस बीच वेंकट राव अपने पास मौजूद गुड़िया के साथ वहां पहुंचता है और उसे छिपे हुए समूह को सौंप देता है और गुड़िया उन्हें दे देता है। फिर भगदड़ में गीतांजलि को गुड़िया से मुक्त कर दिया जाता है। फिर वो उषांजलि को अपने पास रखती है और रमेश राव के साथ लड़ती है और इस तरह उसे मौत की चुनौती देती है कि जब भी वह आएगा तो वह भी उसके लिए आएगी और उसे हरा देगी। फिर वह उसे दर्पण की मदद से दूसरी गुड़िया में फंसा लेती है और विष्णु को मार देती है, जिससे उसकी बहन बच जाती है और फिल्म खत्म।